एक बार बाबा के भक्त देव कामता दिक्षित चित्रकूट में भंडाला करवाना चाते थे उन्होंने बाबा से सहमेति ली और बाबा से चित्रकूट आने की प्राटना की बाबा ने कहा कि वो अवश्य आएंगे और कहा कि भंडारे में तीन संत आएंगे उन्हें आधर पूरग भूजन करा दिना नवरात्री में भंडारे कायोजन तै हुआ बाबा भंडारे की दिन तक चित्रकूट नहीं पहुँचे फिर भी दिक्षित जी अपने बड़े भाई को घर पर छोड़ गये कि जब बाबा आएं तो उन्हें लेकर चित्रकूट आजाए भंडारे के लिए जब दिक्षित जी चित्रकूट आए उसी समय से एक अपरचित साधू धरमशाला के प्रवंदक के पास उपस्तित थे और भंडारी की तैयारी में लगातार हाथ बटवा रहे थे उन्हें लगातार निर्देश भी दे रहे थे बाबा विजिया दश्मी के दिन के बाद कानपूर पहुँचे और दिक्षित से पूछने लगे भंडारा हो गया जब बाबा के प्रश्नका उत्तर नहीं मिला तो बाबा ने स्वेम कहा अभी नहीं हुआ कल होगा द्वादशी के दिन भंडारा हुआ बाबा डॉक्टर दिक्षित के साथ चित्र कुट गए और प्रशाद गरण करके चले गए देर साम तक भंडारा चलता रहा हजारों लोगों ने प्रशाद पाया साइंग तीन संतों का आगमन हुआ उन्हें पीसे स्वागत असतकार से भोजन करवाया गया जब भंडारा संपन हो गया तो साथू की भंडारे में सेवाओं के लिए दिक्षित जी ने सोचा कि उन्हें एक उनी स्वटर भेट किया जाए क्योंकि वो साथू कई दिनों से लगातार भंडारे के कामों में मदद करने के लिए जुटा हुआ था दिक्षित जी एक उनी स्वटर खरीद लाए परंतू असाथू अचानक लापता हो गया धरमशाला का प्रवंदक भी उसे नहीं जानता था वो साथू और कोई नहीं स्वेम बाबा ही थे जय हो नेम करोरी बाबा की सदा जय हो मा सिद्धी की सदा जय हो बाबा सदा अपने भक्तों का कल्यान करना प्रवू कल्यान करना प्रवू जय हो बाबा जय हो सदा ही जय हो जय हो जय हो